मोदी का सपना अब आगे बढ़ने लगा है कुजरात के गांदी नगर में 375 प्रोजेक्ट के MOU आज साइन हुए जिनका फोकस रहेगा सबको सस्ता घर मोहिया करवाना लेकिन बड़ा सवाल है कि ये कितनी बड़ी चिनौती होगी कितना असान या कितना मुश्किल होगा इस अपने को साकार करना इसी पर हम बात करेंगे इसमें हमाई साथ कुछ खास मैंमान भी होगे लेकिन उससे पहले देखिए रपोर्ट देश में सबको सस्ता घर मिलेगा मुदी सरकार अपने इस वादे को निभाने जा रही है इसी कड़ी में अफोर्डवल हाउस के 365 प्रोजेक्ट लॉंच हो गए है शहरी विकास मंतरी विंकया नाइडू ने इस मोके पर कहा कि देश में बड़े पैमाने पर सस्ते घर बनाए जाएंगे ताकि हर गरीब का अपना घर हो सबका सपना सच हो और केंदर सरकार इस दिशा में तीजी से आँगे बढ़ रही है तो इस लिए उनकों को उतान है जादतर शेहरों में ये सस्ते घर बनेंगे क्रेडाई देश भर में अफॉर्डवल हाउस के प्रोजेक्ट्स पूरे करवाएगा हर जरूरत मन को साल 2022 तक घर देनी की पात सुनने में अच्छी लगती है लेकिन जब तक प्राइवेट बिल्डर सस्ते घर नहीं बनाएंगे तब तक मूदी सरकार का ये मिशन पूरा नहीं होगा बिल्डर्स ने भी आगे कदम बढ़ाया है और भरोसा दिया है कि इस मिशन में वो सरकार के साथ नहीं सस्ते घर देने के प्रोजेक्ट में अब बिल्डर भी आ चुके है इससे नो केवल जिनके पास घर नहीं है ऐसे गरीबों को घर मिलने की आस बड़ी है लेकिन अभी जो रियल एस्टेट सेक्टर मंदी से गुजर रहा है उसको बुष्टब देने के लिए भी इस तरह के प्रोजेक्ट काफी मददगार साबित होंगे केमरा में योगे स्ठकर के साथ के तुन जोसी जी मेडिया गांधी नगर प्रदानमंत्री बनने के बादी नरेंद बोधी ने इस बात पर चिंता जटाई थी कि साथ साल के उपर बीच चुके हैं आजादी के लेकिन अभी भी सबको छत मौया नहीं हुई हमारे देश में और इसलिए बहुत जरूरी है कि एक बड़ा तबका जो एफॉर्ड नहीं कर सकता है घर को वो उसके लिए सरकार पहल करें उसके लिए एफॉर्डेबल हाउसे बनाएं और इसके लिए निजिक शेतर का सहयोग बहुत जरूरी है कैसे ये मुम्किन होगा इसी पर हम चर्चा करेंगे माई साथ संजीव चोहां जी हैं बिजनस हेड अदानी शांती ग्राम प्रोजेक्ट्स हमाई साथ प्रदीब अगरवाल जी थोड़ी दियर मेवस जोड़ रहे हैं चेर्में सिकनेशे ग्लोबल और गुलाम जिया इडी नाइड फ्रैंग अब सभी का बहुत स्वागत है और केतन जोशी जन्होंने सुबह सही आज इस खास समारों पर नज़र रखी हुई थी खास रहने के लिए अपना घर नहीं है उस सपने को पूरा करना चाहते हैं आज 375 प्रजेक्ट्स लाउंच हुए हैं इसके अलाबाग और क्या खास एलान हुए है हमारे कसमर्स के लिए या उन नागरिकों के लिए जो घर चाहते हैं देखे ब्रजेस एक बहुत बड़ी समस्या थी देश में कि सबको घर नहीं मिलेगा उस सपनों का घर बिलकुल नहीं मिलेगा एसी एक लिरासा लोगों में थी लेकिन जब नरेंद्र मोधी प्रदान मंतर के तोर पर आये तो उन्होंने एक मिशन शुरू किया कि सबको एक मिले और एक डेडलाइन भी टेए कि 2022 तक लेकिन ये तब तक मुम्किन नहीं होगा प्रदान मंतर का सपना जब तक कि प्राइवेट प्लेयर इसमें नहीं जुडेंगे लेकिन आज क्रेडाई ने अपने पैन इंडिया जितने भी मेंबर से जो कि बिल्डर है उन्होंने ही अफोर्डेबल सेग्मेंट में आने का एक वादा किया और आज एक साथ 375 प्रोजेक्ट है वो लॉंच किये और ये अफोर्डेबल केटेगरी के है जो केंदर सरकार की गाइडलेन है उसको फूलो करते हो ये प्रोजेक्ट है यहां से नहीं रुकेंगे 2,37,000 घर बनेंगे कुल 375 प्रोजेक्ट में लेकिन चक्साइसा जो कि आज ही करेडाय के नेशनल प्रेसिडेंट बने है उन्होंने ये खास कहा कि आने वाले 2 साल में हम देश में 25 लाग सस्ते गर बनाएंगे मतलब कि साफ है कि अब तक जो नीजी बिल्डर है अफोर्डेबल सेग्मेंट में नहीं आ रहे थे सिर्फ सरकार ही इस पर बात कर रही थी या तो कुछ कारवाई कर रहे थे लेकिन अब बिल्डर भी इस पर कूद पड़े है और परदान मंदर का सपना है वो अपना सपना समझ कर आगे आए है तो कहीं ने कहीं अब एक विश्वास होने लगा है कि हर व्यक दिन था अज सब के लिए बिल्कुल बहुत ही एहम दिन था और इसलिए आज से भी बहुत महत्पूर हो जाता है कि दो करोड घर की कमी बताई जाती है हमारे देश में और इसमें एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो एफॉर्ड नहीं कर पाता है अब संजी चौण जी एहम हो जाता क्योंकि दो मैने पहले की बात है बेंकाया नाइडू साहब ने चिंता जताई थी कि एफॉर्डबल हाउस प्रोजेक्ट्स के लिए उनके पास एक भी आवेदन नहीं आया है यह बड़ी निराशा की बात है और यह इसलिए भी एहम है क्योंकि इतना बड़ा बिना प्राइवेट भागीदारी के पूरा नहीं हो सकता है अब क्या यह माना जाया है जिससे क्रिडाई ने आगे हाथ बढ़ाया है तो यह सपने को साकार करना मुम्किन होगा प्रिजेज जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अदानी समू में अदानी रियालिटी एक इमर्जिंग आम है जिसने पिछले 6 सालों में करीबन 6 मिलियन स्कुएर फीट बना के डिलिवर किया है और करीबन 2 मिलियन स्कुएर फीट अगले 1 से 7 साल में हम लोग डिलिवर कर देंगे और हमने शुरुआत से ये ध्यान रखा है कि जो हम घर दे वो अफोर्डिबल हो क्वालिटी हो और इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ मोहिया करा सके आज अहमदबाद में हमारा 600 एकर में पहला हुआ है अडानी शांतिगराम करके टाउंशिप का प्रोजेक्ट है जिस निर्मा यूनिवस्टी के पीछे है वहां पे भी हमने खास ख्याल ये रखा कि ना हम अफोर्डिबलिटी पे ध्यान दे बलकि साथ में हम उनको एमनिटीज प्रोवाइड कर सके और साथ में उनको हम बेसिक इंफ्रास्रक्चर दे सके बिकोज आज सब लोग अफोर्डिब हमने पहले से ये कदम उठाया हुआ है और आने वाले समय पे भी हम इसको और आगे बढ़ाएंगे चलिए बहुत अच्छी बात है कि अधानी ग्रॉप पहले से ही एफॉर्डबल सेक्मेंट को आगे बढ़ाने में लगा हुआ है गुलाम सिया जी आप से जाना चाहेंगे अगर चुनौतियों की बात करें बड़ा टार्गेट है बड़ा लक्ष यह है हाउसिंग फॉर आल 2022 तक इसको पूरा करना क्या चुनौतियां आप देखते हैं सबसे पहली चुनौति जो है हमारे देश में अफॉर्डबल लैंड की जो दिक्कत है वो सबसे उपर उसको मैं डिसकेशन करना जरूरी महसूस करता हूँ क्योंके लैंड और खास तरह जो हम अफॉर्डबल हाउसिंग की बात करते हैं इसका सबसे बड़ा जो मसला सबसे बड़ा इशू जो बनता है वो टॉप टियर सेटीज में जो साथ आट जो बड़े शहर है उनमें सबसे ज़ादा मसला बनता है क्योंके यहां पर और खास तरह से मुंबई और डिली जैसे लोकेशन पर जहां पर लैंड मिलना तकरीबर नामुमकिन है और ऐसी लैंड जहां पर आफॉडबल हाउसिंग आप अफॉडबल हाउसिंग कहरें तो जाहर सी बात है आपका टार्गेट है बीस लाग पचीस लाग के आसपास मकान यह अगर आप NCR और मुंबई की तरफ यह अगर नज़र उठा कर देख ले आपको कहीं भी इस तरह की जमीन महया कराना अपने आप में सबसे बड़ा च चीज़ है और यह दोनों फिल वक्त सबसे बड़े चैलेंज के तौर पर मैं समझता हूं हमारे सामने आ रहे हैं जे और आपने लैंड की बात किये जिया साब सरकार ने भी पहल की है और तमाम स्टेट गर्मेंट से नोंने कहा है कि लैंड बैंक बनाना चाहिए और जहां प पागा है बज़े रही है कि अ ही इस ऑफिक यृषिधि सबसे पहले कई बात समझने कि ज़रुत धर हई हर परिवार को एक घर मुहयय या कंसे कम होना चाहिए यह सबसे पहली इमांड है मोदीजी का सपना भी एही है समझने की ज़रुत है कि आज इन चीजों कोover सिंद को ब कि अगर हम लैंड की बात करें तो कोई लैंड पार्सल ऐसे मोहया नहीं है जो आपको नॉर्मल गुरूप आउसिंग और इन से कुछ डिफरेंट हो दूसरी बात जो इनिशिटिव गौर्रमेंट ने लिए हैं मुझे लगता है ये ऐसे इनिशिटिव हैं कि इस वक्त इनिशि डिफ्रेट्स को कि लैंड ऐसी लैंड इनिशिटिव करें कि जिनके अंदर ऑफोर्डेबल हाउसिंग को बनाया जा सके दूसरा जो क्वालिटी ओफ कंस्ट्रक्शन है उसके ऊपर ध्यान देने की ज्यादा जरूवत है कहीं ऐसा ना हो कि अफोर्डेबल हाउसिंग की इस में उस क्वालिटी ओफ कंस्ट्रक्शन में कहीं कोई कॉंप्रोमाईज हो जाए तो मैं यह कह सकता हूँ एज इस सिगनेचर ग्लोबल हमने दिल्ली एंसी आर में 2017-18 तक लगभग 25,000 घर अफोर्डेबल हाउसिंग देने का लोगों को बुक करने का एक बीड़ा उठा रख पर ध्यान रखा है अगर गॉर्मेंट की तरफ से ऐसा ही सपूर्ट हमें मिलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जो मोदी जी का जो सपना है वो सच ना हो पाए ऐसा मुझे लगता नहीं जिया साब आपको क्या लगता है जो भी प्रदीब जी ने बात कही है कि बैलेंस बैठा करेंगे जो जो प्राइज है वो भी बनी रहे वो भी जो आम ग्राहक है उसकी पहुंच में रहे और क्वालिटी भी ना बिगड़े बिलकुल बहुत ही सही मुद्दा है प्रदीब जी ने उठाया है और इसके लिए मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि अब तक जो हमारे जाने माने रियल स्टेट डेवलेपर्स है और अगर हम उसे पूरे भारत वर्ष में भी देख ले तो अब तक इन्हों ने जो मकान बनाए है डेवलेपर लॉबी ने या प्राइवेट डेवलेपर्स ने जो मकान बनाए है वो मुश्कील से पांच परसेंट आफ दे टॉप केटेगरी जो हम उपर की पॉपिलेशन करते हैं सिर्फ उसी को केटर करते आए हैं और जाहर सी बात है उनका इंफरस्ट्रक्चर भी ऐसा है कि जिसके साथ अगर उनको आज अफोडिबल हाउसिंग बनाना है तो वो माइंसेट है उसमें माइंसेट में शिफ्ट करना अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज बनके सामने उखरेगा मिसाल के तौर पर अगर मैं मुंबई की एक्जैम्पल लेता हूँ यहां पर कुछ ऐसे मकान बलके खास तोर से तकरीबन सारे मुंबई में कॉस्ट आफ कंस्रक्शन आज जा चुका है तकरीबन धाई हजार से तीन हजार र सारा सो के उपर चला गया और अफोड़बल हाउसिंग की कॉस्ट आफ कंस्रक्शन उससे कम है तो यह सारे का सारा एक अलग इंफ्रस्ट्रक्शर क्रियेट करना अफोड़बल हाउसिंग को समझते हुए मेरे ख्याल से आज डेवलपर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टन बात और मैं हाइलाइट करना चाहूँगा बैंगलोर में ऐसे डेवलपर हैं जो बहुत पुराने माने हुए दिग्गस डेवलपर हैं उन्होंने एक सेपरेट कंपनी खोल रखी है अफोड़बल हाउसिंग को केटर करने के लिए तो जरूरत इस बात की है कि आगे चलते इटालियन मार्बल लगा ले चाहे वो मार्बल मुजैक फ्लोरिंग हो लेकिन खुफसूरती से लगाई जाए क्राफ्मेंशिप का ख्याल रखा जाए और ये मामूली चीज़ें हैं जो कॉस्टिंग और कॉलिटी के बीच में जो एक हमेशा से आगे चलता रहेगा आई के अध्यक्ष से उन्हें खास बातचीत की है उन्हें जो टागेट है उसको लेकर क्या कुछ शेका प्रेज़ेंट जक्षेशा ने आए सुनते हैं क्रेड़ाई के नेशनल प्रेजिडेंट जक्षेशा इस वक्त हमारे साथ मुझूदे आई हम उन्हें से बात करते हैं कि आने वाले दिनों में क्रेड़ाई का क्या है एजेंड है सबसे फिले जक्षिवे ये बताईए कि आज जो 375 एमुई शायन हुए वो कब तक कमिशन स्टेज पर आएंगे और आगे क्या होगा जैसा यह जो हमने पहले से निशे किया था क्रेड़ाई के प्लाटफॉर्म पे जिस बिल्डर ने या तो उसको पर्मिशन मिली है या पर जोकने वाले नहीं है 375 प्रोजेक्स हम बहुत जल्ली आगे ले जाने वाले आपको पता है हमने बूला आने वाले दो अधाई साल में हम 25 लाक यूनिट कंस्रेक्शन स्कीम चालू करने वाले हैं यह हमने वादा किया है और खाली कंस्रेक्शन स्कीम नहीं है उसके साथ टीर फोर सीटी तक बहुत हमने थ्रस्ट दिया हुआ है तो उसमें से मुझे काफी आशा है कि बहुत अच्छा मुझे रिस्पॉंस मिलेगा चक्सरी भाई खासकर हमारे दर्सकों को ये बताइए कि ये अफोर्डेबल सेग्मेंट की साइज क्या होगी पर यूनिट कहां से कह और हम tis की साओ सब्घाम होगी सेखियर थ्रटी स्क्वेशनाम है 2.0 कली संथादै से प्रधानमंत्री आवां सी उजनाम맛 जो प्रावधान है एक सो दस्क्वेर मिटर तक हमने सभी प्रोजेक्स में हमने ले लिये हैं तो मेरे हिसाब से 110 स्क्वेर स्क्वेर मीटर मतलब ऐसा लगता है कि जो सपना है प्रदारमंत्री का वो जहूँ पूरा होगा प्रदीप जी स्टूडियो में हैं वो भी ऐसे ही उम्मीद जता रहे हैं लेकिन इसके अलावा क्या किसी तरह की चिंदा वहाँ पर जताएगे है प्राइवेट डेवलपर्स की तरफ से देखे खासकर प्राइवेट डेवलपर ने आज यही मुद्ध उठाया कि हमें हमारे पास लेंड बेंक है उस पर हम काम चला लेंगे सहर से दूर जाएंगे जो सबब एरिया होता है वहाँ पर जाएंगे लेकिन सरकार की वर से जो क्लिरंस मिलना चाहिए उसमें थोड़ी ते कि जो गलत लोग इस फिल्ड में आ गए है उसको अलग करना है और जो सही बिल्डर है उसको मोटिवेट करना है तो आज सरकार और बिल्डर दोनों के बीच में एक अच्छा तालमेल देखने को मिला बिल्डर के अपने कुछ मुद्धे थे उसको भी सरकार ने कहीं ने कहीं नहीं कोई न कोई स्टेज पर काम कर रहे हैं सिर्फ टागजी कारवाई नहीं है तो आने वाले समय में अफॉड़ेबल सेग्मेंट में बहुत जवर्जस्त काम होने वाला है ये एक बरोसा दिखा बिल्डर की थोड़ी कंसंती लेकिन सरकार भी उत्सा ही थे कि हम उनसको दू सबस्या क्या है आप लोग आगे क्यों नहीं आ रहे हैं संजीब जी आप से आप से जाना चाहेंगी जिन चुनौतियों का जिकर अभी किया केतन ने आपको लगता है कि इसको तो केटर करना ही चाहिए इसके लावा कुछ और कदम जो सरकार को उठाने चाहिए आपकी नजर दरो में लोन मोहया हो रहे हैं उपर से सबसिडी है और आज की तरिक में एक end user है जिसको घर चाहिए affordable price पे और जैसा प्रदीप जी ने बोला कि quality और infrastructure भी एक ऐसी चीजे है जो साथ में affordability के साथ ध्यार नखनी पड़ेंगी और वो शायद हम आने वाले समय में एक बहुत ब हो है या कराए जाए ताकि ये घर जादा दूर भी ना हो और affordable परीके से एक अच्छी quality के साथ हम deliver करा सकें और इसमें SBI भी आगे आया है और उसने बहुत सारे ओफर्स दी है SBI की M.D. Corporate Banking Group भी श्री राम से बात की हमाने समयाता केतन जोशी ने उन्हें क्या कहा ये सुनते हैं आज क्रेडाई ने परदान मंतर का जो सपना है 2022 तक उन परिवार को घर देना जो गरीब है जिनके पास घर नहीं है तो ऐसे 375 प्रोजेक्ट एक्रोस इंडिया के लिए आज यहां पर लॉंच हुए और SBI ने विशेश तोर पर उनको सहुलियत दी है खासकर कुछ बेजिस पॉइंट को उनको फाइदा भी दिया है इस वक्त SBI की DGM हमारे साथ है आई यह हम उन से बात करते हैं सर बताइए आपने आज इस प्रोजेक्ट जो लॉंच हुआ उसमें किस तरह से मदद रूप होंगे आज देखिए SBI जो है वो अफोर्डबल हाउजिंग को प्रमोट करने के लिए काफी जो है वो कदम उठा रही है आज जो यहाँ जो क्रड़ाई का जो नैशनल इवेंट है SBI एक्चुली क्रड़ाई का एक नैशनल पार्टनर है और यहाँ पर आज 375 जो है वो अफोर्डबल हाउजिंग लॉंच का जो आज प्रोग्राम हुआ तो बैंक ने एक नॉर्मली इसी पार्टनर्शिप को आगे लेते हुए और एफोर्डबल हाउजिंग को एक बढ़ावा देने के लिए आज़िंग फर आल मिशन के ताहर जितने भी जो बिल्ड़र्बल हाउजिंग प्रोजेक्स लांच करेंगे नॉर्मली हमारे एक जो है वो बिल्डर फैनांस की जो एक स्कीम रहती है तो बैंक ने फैसला गया है कि जो एफोर्डबल हाउजिंग में जो प्रोजेक्स में जो बैंक फैनांस करती है उसमें हमारे जो रेट आफ इंटरेस कंसेशन गो अप्टो 35 बेसिस पॉइंट तो न के लिए आप ने कुछ छूट का अनॉस्मेνट किया है अल्री हमारे बैंक में एक चिली जो ग्रीन हाउस को प्रमोड करने के लिए एक स्कीम है और यह हमारे जो कस्तमर अगर घर ग्रीन हाउस में होमलोन लेते है तो उसमें हमारा प्रोसेसिंग फी का वह वेवर रहता है इ आपको लगता है कि बहुत अच्छा ओफर है ना केवल होम बायस के लिए होम लोन पर छूट की बात हो रही है वालकि कंस्ट्रक्शन लोन पर भी छूट की बात की जा रही है इस बिया की तरफ से बहुत अच्छा कदम है, इसमें कोई शक ही नहीं है, कि हर जितने भी डिपार्टमेंट, आप ये दिखिए एक कितनी अच्छी बात है, अगर हम पूरे के पूरे सेग्मेंट की बात करें, चाहे गौवर्मेंट हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे बिल्डर्स हो, इस वत अगर पिछ किशन होते नहीं सोना होगा, तो जो एक मंदी का दोर रियल स्टेट में चल रहा था, उस मंदी के दोर से निकलने का ये सबसे अच्छा वक्त है, मुझे लगता है, जितने रियल स्टेट मेरे डेवलपर भाई है, उनको ये समझना पड़ेगा, कि अगर कुछ ट्रबल्स प अगी हुई है, शायद इससे पहले कभी किसी गौर्मेंट ने इस फोकस के साथ काम नहीं किया है, दूसरी बात, अगर जो गौर्मेंट है, कहीं इसमें वंड विंडो क्लेरेंस जैसा कोई सिस्टम बनाए, और दूसरा, जो रौ मटेरियल सप्लाइ है, उसमें कोई डिफरे जो पर सूच रही है, और आपके माध्यम से अगर वो मेरी बात सुन रहे हैं, तो कुछ ना कुछ ऐसे स्टैप जरूर उठाएं कि जो नॉर्मल ग्रूप हाउसिंग है, और अफोर्डिबल हाउसिंग है, वो बिलकुल एंटाइर डिफरेंट नजर आएं, ना कि उनके स्टील वही रेट है, ऐसा नहीं होना चाहिए, परकुल और सरकार कितनी गंभीर है, इस विशह को लेकर उसी से पता लगता है कि इंफरास्ट्रक्चर का दर्जा भी दे दिया है, एफोर्डबल हाउसिंग को, गुलाम जिया जी आप से जाना चाहेंगे, एक बड़ी चिंत करें, तो वो इंवेंट्री है, बड़ी बड़े पैमाने में इंवेंट्री मुंबाई में, दिल्ली, NCR में, बैंगलोरू में नजर आती है, उसका बिल्डर्स क्या करेंगे, क्या कुछ आगे चलकर कुछ ऐसा ऐसा आरेंजमेंट हो सकता है, कि एफोर्डबल सेग्मेंट मे उसमें अलरेडी हिस्सा हो, आपने पूछा कि क्या उसे शिफ्ट किया जा सकता है, मिरे लिए तकरीबर नामुम्किन नजर आ रहा है, क्योंकि जो चीज तयार है, वो एक कॉस्ट उसमें लग चुकी है, चाहे वो कॉस्ट उफ लैंड हो, कॉस्ट उफ कंस्रक्शन हो, कॉस इसी तौर पर आप उसे अफोड़िबल हाउसिंग में शिफ्ट कर पाई, ये मिरे नामुम्किन दिखाई दे रहा है, और दूसरी चीज जो आप मंदी की बात कर रहे हैं, एक और चीज जब हम ये साड़े तीन सो चार सो प्रोजेक के लांच की बात कर रहे हैं, ये सारी च चीज जिसकी बात हम अब भी नहीं कर रहे हैं, वो है कंजियूमर, अगर आप जब तक के इन सारी प्रोजेक को कंजियूमर की नजर से ना देखें, आगे चलके एक बहुत बड़ी समस्या के बारिस बन सकते हैं, इसका मतलब मैं कहना ये चाहूँगा, कि अगर आपने आज ये सारे 300 प्रोजेक्ट शुरू कर दिये, कहीं न कहीं आपको इसमें कंजियूमर की तरफ से फंडिंग भी आनी जरूरी है, और जैसा आप जानते हैं, पिछले साल, दो साल, तीन साल में कंजियूमर ने रियल स्टेट की तरफ से जो मूँ मोड रखा है, अगर आगे चलते ये प्रोजेक्ट शायद किसी ने किसी मकाम पे जाके बहुत बड़ा चैलेंज फेस करेंगे, शायद रुख भी जाएं, तो उसे भी अपने आप में देखना जरूरी होगा, कंजियूमर को मकान चाहिए कहां पर, महद इसलिए कि मेरे पास कोई 600 एकर की प्रॉपरटी कहीं कहा हैं, उन सारी चीजों को सामने रखके उस लैंड का सेलिक्शन किया जा और उसमकान बनाया जा जब तक कि ये अप्रोच ये रुख ना देखा जाए, तब तक ये सारी प्रोजेक्ट शायद कहीं न कहीं जाके किसी ने किसी दिक्ट का सामना जरूर करेंगे, बहुत को भी निकल कराएं है, क्वालिटी और एफोर्डिबल प्राइज जैसे कि प्रदीव जी ने कहा, उसमें बैलन्स बिठाना बहुत जरूरी है, और रफ्तार देना भी जरूरी है, तैस समय सीमा में घरों को बनाना भी बहुत जरूरी है, पिराल आप सभी का बहुत शुक्र प्रचा में हमाई साथ जुडने के लिए बहुत धनिवाद और इस खास प्रश्चेश में इतना ही, छोटे से ब्रेक, ब्रेक के बाद भी खबरें जारे हैं।